राजस्थान में सात दिन बाद फिर बढ़े कोरोना के एक्टिव केस। आज राजस्थान में आठ हज़ार तिहत्तर नए कोरोना पेशेंट मिले हैं, वहीं बाईस मरीजों की कोरोना के चलते मौत हो चुकी है। टेस्टिंग में हर सातवां जो सैंपल है वो कोरोना का पॉजिटिव आ रहा है। पिछले आठ दिन की बात करें तो राजस्थान में एक सौ इकहत्तर मरीज कोरोना के चलते दम तोड़ चुके हैं। राजस्थान में जिलेवार केस की स्थिति की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो केस हैं वो अठारह सौ बासठ मरीज अकेले जयपुर जिले में मिले हैं, वहीं छः मरीजों की मौत जयपुर जिले में हो चुकी है। मेडिकल हेल्थ डिपार्टमेंट की रिपोर्ट की बात करें तो जयपुर के बाद में जोधपुर में सात सौ पैंसठ मरीज मिले हैं, उदयपुर में चार सौ पैंसठ, अलवर में चार सौ सत्रह, डूंगरपुर में तीन सौ साठ, अजमेर में तीन सौ चौवालीस, पाली में तीन सौ बत्तीस केस मिले हैं। वहीं जोधपुर में तीन मरीजों की मौत हो चुकी है। उदयपुर, कोटा में भी दो दो मरीज मर चुके हैं। इसके अलावा डूंगरपुर, अजमेर, गंगानगर, भरतपुर, झुंझुनू, चूरू, बूंदी, करौली, दौसा में भी एक एक मरीज की कोरोना के चलते मौत हो चुकी है। और देखिए आठ जिलों में सौ से कम केस आए हैं। सबसे कम नौ मरीज जालोर जिले में मिले हैं। कोरोना की तीसरी लहर में वैसे भी जालोर जिला है वो सबसे कम संक्रमित होने वाला जिला रहा है। जैसलमेर में देखिए चौंतीस केस मिले हैं, दौसा में उनचालीस, करौली में चालीस, धौलपुर में छियालीस, बाड़मेर में तिरपन, बूंदी में चौहत्तर, टोंक में इक्यासी केस मिले हैं। वहीं राजस्थान के तैंतीस में से अट्ठारह जिले ऐसे हैं जहां पर सौ से लेकर तीन सौ के बीच में केस मिले हैं। तो राजस्थान में फिलहाल कोरोना की जो स्थिति थी उसके आंकड़े आपके सामने रख दिए गए हैं। इसी तरीके की जानकारी के लिए आप लगातार हमसे जुड़े रहिए। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।